अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और वेल आइकन को ज़रूर दबाएं बाद एक बड़ी खबर की बसपा सुप्रीमो मायावती ने एक बार फिर विपक्षी दुलों को दर्किनार करते हुए उप राश्ट्रपती चुनाओ को लेकर बहुत बड़ा एलान किया है मायावती ने एंडी उमिद्वार जगदीब धनकड को समर्थन देने का एलान किया है बदादी कि उप राश्ट्रपती चुनाओ के लिए 6 अगस्त को मतदान होंगे लेकिन उससे पहले मायावती ने एलान करते हुए सत्ता पक्ष उमिद्वार जगदीब धनकड को समर्थन देने का एलान किया है ववक्षी दलों ने मार्गरेट अलवा को उप राश्ट्रपती पत का प्रत्याश्य चुनाओ है इसने पहले राश्ट्रपती चुनाओ में भी मायावती ने NDA का समर्थन किया था मायावती ने ट्वीट कर कहा सर्व विदिते कि देश के सर्वोष राश्ट्रपती पत के लिए चुनाओ में सत्ता और विपक्ष के बीच आम सहमती ना बनने की वज़े से ही इसके लिए फिर अंतता चुनाओ हुआ अब ठीक वही इस्तती बनने के कारण उपराश्ट्रपती पत के लिए भी दिरांग 6 अगस को चुनाओ होने जा रहा है मायावती ने दूसरे ट्वीट में कहा BSP ने ऐसे में उपराश्रिपतिपत के लिए हो रहे चुनाओं में भी व्यापक जनहित और अपनी मूवमेंट को भी ध्यान में रखकर जगदीब धनकड को अपना समर्थन देने का फैसला किया है और जिसकी मैं आज अपचारिक रूप से घोशना भी करती हूँ दोस्तों माया पती की फैसले को आप कैसे देखते हैं अपनी राइ कमेंट करके जरूर बताएं और हाँ हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले